ग्रहन हर किसी के जीवर में महत्वर रखता है आज होने वाला ग्रहन भी बहुत महत्वपूर्ण है लेकिन गलत सलत जानकरी आपको दी जा रहा है सही जानकरी सिर्फ इसी चैनल पर जिसका नाम है डॉक्टर उमा श्री गलत जानकरी से आपको बचना है रॉक्टर उमा श्री मेरे चैनल में व्यूवर सब्सक्राइबर आपका बहुत-बहुत स्वागत है आज हम आपको बता रहे हैं ग्रहन के बारे में जानकरी और कौन-कौन से डेट को ये ग्रहन पढ़ेंगे जान लीजिए हम पंचांग ही डारेक्ट आपको दिखा रहे हैं जिससे आप जान सके गुनि जन दैवग्यों द्वारा निर्वित ये पंचांग है और इससे आपको जबरदस लाब हो सकता है आप जान सकते हैं किस तारीकों ग्रहन होगा और उससे आप से तयारी कर सकते हैं आज है खगरास सूर्य ग्रहन जो है 20 अपरेल 2023 को इसके बाद कंकन सूर्य ग्रहन होगा 14-15 अक्टूबर 2023 को खंड ग्रास चंद्र ग्रहन होगा 28-29 अक्टूबर 2023 को और खगरास सूर्य ग्रहन होगा 8-9 अपरेल 2024 को माग उपच्छाई चंदर ग्रहन होगा 5 और 6 मई 2023 को और माद्य उपच्छाई चंदर ग्रहन होगा 25 मार्च 2024 को यह संपूर्ण जानकरी हमने आज के वीडियो में दी आपको आप जानिए खागरास सूरे ग्रहन जो आज 20 अपरेल 2023 अमावस्या को हो रहा है इसका क्रक्या प्रभाव पड़ेगा आप डारेक्टली पंचांग में देख लीजिए यह खागरास सूरे ग्रहन है जो 20 अपरेल 2023 को पड़ रहा है इसमें पश्ट लिखा है यह भारत से बहर होगा यानि भारत में द्रश्यमान नहीं होगा तो आपको घवराने के जरूरत नहीं है सूतक नाम के कोई चीज ही इस दिन नहीं लगेगी आपको बस मात्र भारतिय स्टेंडर्ड टाइम के अनुसार जानना है कि 7 बच के 4 मिनिट को प्रातेकाल यह प्राराम हो चुका है और 12 बच के 29 मिनिट तक यह विद्देमान रहेगा तो आपको यह काम करना है जो हम आपको बता रहे हैं अगर आप बहुत घवराते हैं ग्रहंट के नाम से तो यह आप उपाई कर लीजे लेकिन यह उपाई अमावस्या की वज़े से भी हमने आपको दिये हैं जिसको आपको शांत करना जरूरी है तो आपको सूर्य ग्रहंट के प्रभाव से तो इतना फरक नहीं पड़ेगा लेकिन अमावस्या नेगेटिव बे होता है और गुरुवार का दिन होना से बहुत भारी हो जाता है तो आपको उप्याय करने आवशक होते हैं इसलिए हमने फ्विट करी के उपाय आपको बताए हैं उनको करने से आपको लाब होगा तो आज का वीडियो आपकी information के लिए था तो आज का वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट करके आवश्य बताना thank you so much